Good morning, dear students. You all know the schools has been temporarily closed for two weeks due to rising trends of coronavirus in J&K UT. तो बच्चों, आप बखूबी जानते हैं कि कोरोना वायरस से अगर हमें फाइट करना है तो हमें क्या करना है, हमें जो है सोशल डिस्टेंस मेंटेन रखना है, फेस मास्क जो है प्रॉपरली पहनने हैं, सैनिटाइज़र्स का इस्तेमाल करना है, बिना हाथ धोए किसी चीज़ को भी छूना नहीं है, खाना नहीं है जब तक हम जो है साबुन से प्रॉपरली धोएंगे नहीं। और अवॉइड करनी है आपको जो है गैदरिंग्स वगैरह, कहीं ज़्यादा जम क्राउड नहीं, क्राउड में नहीं आपने कहीं बैठना है, ठीक है। और सबसे बड़ी बात है कि आपको जो है घरों में ही रहना है। अगर वाकई में कोरोना वायरस से हमें फ़ाइट करना है तो आपको जो है डेली ऑनलाइन क्लासेस जो है आपको अटेंड करनी है, तभी आप कोरोना वायरस को हरा सकते हैं। सो बच्चों, तो आज आप जो है रेडी हैं, हम जीके में जो है चैप्टर सेवन पढ़ेंगे। इसमें जो है Class 6 का चैप्टर सेवन Carnivores. Carnivores कौन से एनिमल्स होते हैं, जैसे चैप्टर में आप देख रहे हैं पेज नंबर ट्वेल्व पे कुछ एनिमल्स यहाँ पे दिए गए हैं, आपको बच्चे इसमें पहचानना है इन्हें, बाकी कुछ नहीं करना है, सिर्फ इतना आपको याद रखना है कि Carnivores एनिमल्स कौन से होंगे। पहले डेफिनेशन पढ़ लेते हैं कि Carnivores क्या होते हैं। Carnivores are animal that feed on other animals, जो दूसरे जानवरों में, जानवरों पे जो है फीड करते हैं, मतलब जिनका खाना जो है, खाने का ज़रिया जो है दूसरे जानवर होते हैं, मतलब जो गोश्त खाते हैं। अगर सिंपल भाषा में बोलेंगे हम तो Carnivores वो जानवर होते हैं जो गोश्त खाते हैं। Animals that feed on other animal, they have, सबसे बड़ी पहचान क्या होती है कि Carnivores में जो गोश्त खाने वाले जानवर होते हैं इनके तेज़ दांत होते हैं, कुछ जो क्लाज होते हैं इनके पंजे भी बड़ी तेज़ होते हैं। इन्हें प्रेडेटर्स कहते हैं। प्रेडेटर्स मतलब शिकारी जानवर, ये शिकार करते हैं जानवर का, फिर वो खाने खा उसके बाद उन्हें खाते हैं, राइट। यहाँ पे पार्ट ए में क्या दिया गया है हमें, कुछ एनिमल जैसे आपके पास टाइगर दिया गया है, यहाँ पे बहुत सारे एनिमल्स हैं जो हम Carnivores एनिमल्स में ही ये सारे आते हैं, लेकिन अलग-अलग इनकी हैबिटेट है, रहने की जगहें इनके अलग-अलग है, तो ये कैसे शिकार करते हैं, अ, ज-, जिस जगह पे ये रहते हैं तो ये अलग-अलग तरीके अपनाते हैं शिकार करने के लिए। Write the names of following carnivores. आपसे क्या कहा गया हमें इस चैप्टर सेवन में कि इन Carnivores एनिमल्स के हमें नाम बताने हैं। क्या दिया गया है, take help from the help box, नीचे हेल्प बॉक्स भी हमें दिया गया है, वहाँ से हमें जो है इनकी हेल्प लेनी है। हेल्प बॉक्स में हमें यहाँ पे पिक्चर्स दिए गए हैं, तो पिक्चर से हम अंदाज़ा लगा सकते हैं। स्कैवेंजर्स वो जानवर हो गए, ठीक है। इसमें आ जाते हैं विल्चर और हाइना। सेक्वेंजर्स क्या होता है एक्चुअली, ये जो सड़े गले जानवर होते हैं, मर जाते हैं, उनको खाते हैं। तो ये क्या करते हैं, हमारे माहौल को साफ़ कर, आपने देखा होगा कोई जानवर मर जाता है तो यहाँ पे एक विल्चर गिद्ध आ जाती है, तो ये हमारे माहौल को साफ़ करती है, ठीक है। जो मरे हुए जानवरों जानवर को खाते हैं वो सीक्वेंजर्स हो गए। हाइना है, ये भी मरे हुए जानवर को खाता है। ऐसे ही कुछ रेगिस्तान में पाए जाते हैं कार्निवोर गोश्त खाने वाले जानवर, जैसे रैटल स्नेक है, ये चूहे वगैरह खाता है रेगिस्तान में, और भी बहुत सारे जानवर खाता है। आपने देखा होगा ये अपना जो पॉइजन स्प्रे करता है, फिर उसे बेहोश कर जाता है, उसके बाद उसे निगल देता है। तो ये रेगिस्तान में इसने कुछ तरीके अपनाए। उसके बाद आ जाता है हमारे पास बैंडेड ग्रीको गीको। बैंडेड गीको जो है ये एक छिपकली जैसा ही है, रिप्टाइल्स में आता है। तो इसका भी जो खाना है, ये भी इसकी भी जो हैबिट है वो है कार्निवोर्स, ये भी गोश्त खाता है, ठीक है। अब उसके बाद है कुछ जानवर हमारे पास जो पानी में रहते हैं, जैसे शार्क है, ईल है और फिर है पिरहाना है, ये मछलियों की जातियाँ हैं कुछ। शार्क बड़ी मछली है, छोटे छोटे मछलियों को खा जाती है। ये ईल जो है, ईल जो है एक्चुअली इलेक्ट्रिक करंट भी प्रोड्यूस करती है। तो इन सारों की जो हैबिट्स है ये दूसरे जानवरों को, मतलब ये गोश्त खाने वाले जानवर हैं। तो ईल है, ईल की आप थोड़ा शेप देख रहे हैं, बहुत ऐसे लंबी होती है और तेज़ होती है, इलेक्ट्रिक करंट भी प्रोड्यूस करती है। परिहाना दूसरी मछली है, ये भी जो है इसका खाना जो है दूसरे जानवरों के ऊपर पलती है, तो ये भी कार्निवोर्स में आती है। सिक्विड है यहाँ पे, तो सिक्विड जो है एक्चुअल में ये पता है बच्चों किन जानवर्स में आती है, ये आती है इसमें मोलस्का में, जिसको आप घराटली वगैरह बोलते हैं देसी भाषा में, तो ये स्क्विड आ जाती है उसमें, ठीक है। तो ये हमारे यहाँ भी पाई जाती है बरसात के मौसम में। तो ऐसी तो इसको दिखाया गया है ऊपर से ऑक्टोपस की तरह वो, लेकिन ऐसा नहीं है, ये स्क्विड आती है, मोलस्का के अंदर आती है। तो ये कुछ हमने Carnivores एनिमल्स पढ़े थे आज। इनमें कुछ और एनिमल्स आ जाते हैं बच्चे जो फॉरेस्ट में पाए जाते हैं। कहाँ? जंगलों में। तो जंगलों में गोश्त खाने वाले जानवर Carnivores में वुल्फ आ गई, भेड़ वगैरह, भेड़िया जिसको बोलते हैं हम, विसल है, ये छोटे छोटे जानवर होते हैं, ये भी सुराखों में रहते हैं, तो ये भी क्या खाते हैं, गोश्त खाते हैं। लाइनिक्स एक लोमड़ी की तरह होती है ये, तो ये भी जो है गोश्त खाते हैं। और हमें क्योंकि हेल्प बॉक्स में देना है कि कौन सा जानवर कौन है। तो ये आउल है, आपको उल्लू को तो जानते, सुनना तो होगा, इसकी आवाज़ें वगैरह अक्सर ये रात को ही निकलता है, लेकिन इसका भी खाना जो है गोश्त है। उसके बाद स्नोई आउल है, ये उल्लू जो है ज़्यादा बर्फ़ानी इलाकों एरियो में रहता है। आर्टिक फॉक्स जो है ये भी जो है आर्टिक रीजन अंटार्कटिका वगैरह में, पोल्स में जहाँ पे सबसे ज़्यादा जो है सर्दी होती है, आइस वगैरह जहाँ पाई जाती है, तो ये लोमड़ी वहाँ पे पाई जाती है। देखो सफ़ेद है। तो हमने हेल्प बॉक्स से यही लेना है कि कार्निवर्स याद रखने के कुछ जानवर जो हेल्प बॉक्स में हमें दिए गए, पिक्चर से हम इनको अंदाज़ा लगा सकते हैं कौन जानवर कहाँ पे। पोलर बेयर है, ये भालू है, ये भी जहाँ बहुत ज़्यादा अंटार्कटिका वगैरह आर्टिक ये भी है उन रीजन्स में, पोल्स में रहता है जहाँ पे ज़्यादा बर्फ़ होती है, जहाँ पे मतलब वो आइस ही आइस होता है, तो पोलर बेयर भी। और ये भी Carnivores है, हम ज़्यादातर आपने टीवी में देखा होगा मछलियाँ वगैरह भी है वहाँ पे भी ये पकड़ता है पानी में। फिर आर्टिक वुल्फ है, तो ये भी उसी रीजन में रहती है। ये सारे क्या है आर्टिक, आर्टिक रीजन्स में कौन कौन से पाए जाते हैं? स्नोवी आउल है, आर्टिक फॉक्स है, पोलर बेयर है, आर्टिक वुल्फ है। तो ये आगे आर्टिक रीजन्स में रहने वाले कार्निवोर जो गोश्त खाते हैं। और फॉरेस्ट में रहने वाले वुल्फ, विसल, लाइनिक्स और आउल्स वगैरह पढ़ा। तो इसी के साथ साथ कुछ आपको बच्चे इसमें क्वेश्चन है, which is the largest carnivore mammal, सबसे जो बड़ा कार्निवर्स कौन है इनमें? एलिफेंट सील है। कौन सा? एलिफेंट सील सबसे बड़ा कार्निवर्स, साउदर्न एलिफेंट सील को लार्जेस्ट कार्निवल मैमल कहा जाता है। अच्छा, मैमल क्या होता है? मैमल बच्चे वो जानवर होते हैं जो दूध पिलाते हैं, जो अपने बच्चों को दूध पिलाते हैं, सबसे मेन पहचान होती है। दूसरी पहचान ये होती है जो अपने बच्चों को जन्म देते हैं, वो मैमल्स कहलाते हैं। Which mammal have the best sense of smell, कौन सा ऐसा मैमल है जिस जो सूंघने से पता लगा सकता है बंदा है यहाँ पे या कोई दूसरा जानवर है या नहीं, वो बियर है, भालू को माना जाता है जिसमें बहुत ज़्यादा सेंस ऑफ स्मेल होता है। And how many species of cat family hunt in a groups, ऐसे कितनी जातियाँ हैं कैट फैमिलीज़ में? डॉग भी आता है, कैट भी आती है, टाइगर, लाइन वगैरह आ जाता है, ठीक है, डॉग नहीं आता है, कैट आती है, लाइन आ जाता है, टाइगर आ जाता है। तो ऐसी कितनी जातियाँ हैं इस दुनिया में, वो थर्टी सेवन है जो कैट फैमिलीज़ में है। तो ये था हमारा चैप्टर सेवन जिसमें आपने जो है कार्निवर्स एनिमल्स के बारे में पढ़ा। तो ठीक है बच्चा, आप इसको रिवाइज़ करेंगे, आप इसको जो है अपनी डेली जो है नोटबुक में भी ये क्वेश्चंस लिख के रखेंगे, डेली बेसिस पे जो आप पढ़ते हो अपनी नोटबुक में उतारते रहेंगे। Thank you.